तो मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज हम बात करेंगे Honda Jazz 2020 की। हाँ जी दोस्तों, Honda Jazz लॉन्च हुई है, वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ के साथ लॉन्च हुई है, जो कि एक नया मॉडर्न फीचर है। काफ़ी अच्छी कार है दोस्तों। तो दोस्तों ये नए लुक, मॉडर्न स्पोर्टी स्टाइल और साथ ही इसमें नए लीडिंग फीचर दिए गए हैं। काफ़ी शानदार कार यह लगती है। तो इस कार की पूरी डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों इलेक्ट्रिक सनरूफ के साथ ये जो लॉन्च हुई है वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ, ये इसका खास फीचर है। तो इस सेगमेंट में आने वाली यह कार काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कार है। तो इस तो दोस्तों इस कार की पूरी डिटेल आज इस वीडियो में जानेंगे। और दोस्तों अभी तक अगर आपने Transport Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Honda Jazz के बारे में। हाँ जी दोस्तों, होंडा कार्स इंडिया ने वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ के साथ अपनी Honda Jazz लॉन्च कर दी है। तो नई जैज़ में आपको नया लुक मिलेगा, मॉडर्न स्पोर्टी स्टाइल आपको मिलेगा। साथ ही दोस्तों सेगमेंट लीडिंग फीचर इसके अंदर दिए गए हैं। काफ़ी शानदार डिज़ाइन होगा Honda Jazz का और क्लास लीडिंग कैबिन स्पेस होगा, एडवांस टेक्नोलॉजी और सेफ्टी फीचर के साथ फुल रेंज के साथ Honda Jazz पेश हुई है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में नई जैज़ में आपको क्या कुछ नया मिलने वाला है। तो दोस्तों भारत में प्रीमियम कारों की प्रमुख निर्माता होंडा कार्स इंडिया लिमिटेड ने अपनी प्रीमियम हैचबैक नई Honda Jazz को नए लुक, प्रीमियम स्टाइल और एक नए फ्लैगशिप ग्रेड यानी कि जैज़ जेड एक्स के साथ और सेगमेंट लीडिंग फीचर्स के साथ लॉन्च कर दिया है। काफ़ी शानदार डिज़ाइन है दोस्तों इसका और नई जैज़ अपने मॉडर्न स्पोर्टी स्टाइल, एरोडायनेमिक क्षमता, class leading cabin space, advance technology और सेफ्टी फीचर के साथ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। साथ ही दोस्तों नई जैज़ लाइनअप में एक नया फ्लैगशिप ग्रेड यानी कि जेड एक्स को शामिल किया गया है। तो दोस्तों इसके Exterior डिज़ाइन की अगर बात करें तो Exterior डिज़ाइन के मामले में नई Honda Jazz कई फीचर्स के साथ आती है, जिसमें कि आपको new chrome accentuated high gloss black grille आपको मिलेंगे। साथ ही डीआरएल के साथ साथ नई एलईडी हेडलैम्प यहाँ पे आपको मिलेगी। उसी के साथ नई LED fog lamp, signature rear LED wing light और नई तरह से डिज़ाइन किए गए यहाँ पे फ्रंट और रियर बम्पर भी आपको मिलेंगे। और दोस्तों नई जैज़ का सबसे खास फीचर जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर पेश किया गया है एक segment exclusive one touch electric sunroof. हाँ जी दोस्तों, वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ जो कि प्रीमियम हैचबैक में एक नया ट्रेंड स्थापित करेगा, वो आपको Honda Jazz के अंदर मिलेगा।
तो दोस्तों होंडा कार्स इंडिया लिमिटेड के प्रेसिडेंट और सीईओ गाकू नाकानिशी ने कहा कि नई जैज़ को लॉन्च करते हुए हमें काफ़ी खुशी हो रही है। होंडा जैज़ को एक स्टाइलिश और स्पोर्टियर लुक देने के अलावा सेगमेंट एक्सक्लूसिव सनरूफ की पेशकश कार को एक नया आयाम देगा और इस सेगमेंट में सबसे अलग कार इसको बनाएगा। तो हैचबैक में प्रीमियम फीचर के साथ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस कैबिन इस नई जैज़ के अंदर दिया गया है, जो कि इसे काफ़ी एक्सीलेंट कार बनाता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों नई जैज़ के Interior की। तो नई जैज़ का Interior एक सुपर स्पेशियस होगा, प्रीमियम और आरामदायक कैबिन आपको देता है। अपनी श्रेणी में सबसे बड़ा है दोस्तों ये, और यह कस्टमर्स को एडवांस Interior इक्विपमेंट और कंफर्ट फीचर जैसे कि cruise control, touch screen panel के साथ साथ ऑटो एसी, एलसीडी डिस्प्ले और इको असिस्ट एम्बिएंट रिंग्स के साथ multi information combi meter, steering mounted audio, telephony और वॉइस कंट्रोल, वाइट और रेड कलर में आपको वन पुश स्टार्ट और स्टॉप बटन, साथ ही कीलेस रिमोट के साथ होंडा स्मार्ट की सिस्टम टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी। तो दोस्तों इसका Interior काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। नई जैज़ एक बहुत सुविधाजनक और एक बड़े तीन सौ चौवन लीटर की कार्गो स्पेस के साथ आती है, जो कि अपने सेगमेंट में बहुत ही अच्छी कार है। काफ़ी ज़्यादा बेटर इस कार को अपने सेगमेंट में माना गया है। तो दोस्तों नई जैज़ के मैनुअल और सेवन स्पीड सीवीटी यानी कि कंटिन्यूसली वेरिएबल ट्रांसमिशन दोनों वेरिएंट्स होंडा के पहले से काफ़ी ज़्यादा प्रशंसा में रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा पसंद किए गए हैं। और बी एस सिक्स आने के बाद दोस्तों 1.2 लीटर I V tech petrol engine से अब यह संचालित होंगे, यानी कि पेट्रोल इंजन आपको इसके अंदर मिलेगा। और यह इंजन आपको 6000 आरपीएम पर 90 पीएस का मैक्सिमम पावर और 4800 आरपीएम पर 110 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। तो दोस्तों यह होंडा के advance five speed manual transmission के साथ लेस है और टेस्ट आंकड़ों के मुताबिक सोलह दशमलव छः किलोमीटर प्रति लीटर की जो है ईंधन क्षमता यह प्रदान करता है। तो दोस्तों नई जैज़ का automatic variant Earth Dreams technology series के होंडा के एडवांस सीवीटी टेक्नोलॉजी के साथ आता है और यह 17.1 किलोमीटर प्रति लीटर की ईंधन दक्षता प्रदान करता है, यानी कि 17.1 किलोमीटर की एवरेज यहाँ पे देता है। नई जैज़ अपने सेगमेंट में अकेली ऐसी कार है जो कि आपको ड्राइविंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा प्रदान करेगी। साथ ही दोस्तों शिफ्ट को कंट्रोल करने के लिए सीवीटी वेरिएंट्स में race inspired steering wheel mounted paddle shifter आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आपको यह भी बता देता हूं कि होंडा जैज़ का सीवीटी वेरिएंट काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर वेरिएंट है और बात की जाए पिछले साल की जैज़ की कुल बिक्री में तो इसकी इस वेरिएंट की बिक्री लगभग सत्तर प्रतिशत थी।
और ज़्यादा फीचर की बात की जाए, नई जैज़ की खूबसूरती और सुविधा को बढ़ाने के लिए इसमें एक एडवांस इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलेगा। डीजी पैड 2.0 को इसके अंदर जोड़ा गया है, जो कि आसान और स्मार्ट कनेक्टिविटी प्रदान करता है। साथ ही यहाँ पे आपको 17.7 centimetre advance touch screen audio, video और navigation system, Apple CarPlay, Android Auto और दोस्तों जो नया लॉन्च हुआ है वेबलिंक, उसके ज़रिए काफ़ी ज़्यादा आसान स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ आता है। इसमें कई एडवांस फंक्शन आते हैं, जैसे कि voice command, message, Bluetooth, hands free, telephony, audio और वायरलेस इंफ्रारेड रिमोट भी इसमें आपको मिलते हैं। तो दोस्तों नई जैज़ होंडा की एक्टिव और पैसिव सेफ्टी टेक्नोलॉजी इसके अंदर आती है, जो कि सभी वेरिएंट्स में स्टैंडर्ड इक्विपमेंट के रूप में आपके पास आएगी। इसमें होंडा की अपनी एडवांस कंपेटिबिलिटी इंजीनियरिंग टीएम आपको टीएम बॉडी मिलती है, जो कि दोस्तों अगर एक्सीडेंट होता है या फिर टकराव की स्थिति होती है तो उस समय जो दूसरी गाड़ी है उसको कम नुकसान पहुंचाते हुए आपकी सेफ्टी और सेफ्टी का पूरा ध्यान रखती है। साथ ही सेफ्टी फीचर में यहाँ पे आपको standard dual front S R S airbag आपको मिलते हैं, ई बी डी के साथ ए बी एस और गाइडलाइंस के साथ आपको multi view rear camera, rear parking sensor, pitch guard के साथ ड्राइवर साइड विंडो जो कि one touch up down operation के साथ है। साथ ही यहाँ पे आपको इम्पैक्ट मिटिगेटिंग फ्रंट हेडरेस्ट और immobiliser, anti theft system, pedestrian injury mitigation technology, ये फीचर आपको मिलेंगे। और दोस्तों आपको Z X Z X grade की जो लॉन्च हुई है पेशकश के साथ, नई जैज़ अब तीन फीचर पैक ग्रेड्स में आएगी, जिसमें कि आपको वी, वी एक्स और जेड एक्स मिलेगा। उसी के साथ मैनुअल और सीवीटी दोनों वेरिएंट्स में आपको पेट्रोल इंजन के साथ यह कार मिलेगी। और कलर ऑप्शंस की बात की जाए तो नई जैज़ फाइव कलर ऑप्शंस में आपको मिलेगी, radiant red metallic, lunar silver metallic, platinum white pearl और मॉडर्न स्टील मेटेलिक और गोल्डन ब्राउन मेटेलिक में यह कार आपके पास अवेलेबल होगी। Price की अगर बात की जाए दोस्तों तो नई जैज़ के मैनुअल वी वेरिएंट की अगर बात करें तो सात लाख उनचास हज़ार नौ सौ से यह शुरू होती है। और इसका जो है सी वी टी ऑटोमेटिक वेरिएंट की बात करें, जो इसका टॉप वेरिएंट है, नौ लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये तक इसकी रेंज है। तो दोस्तों सबसे खास फीचर इसके अंदर दिया गया है होंडा जैज़ के अंदर वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ, जो कि इस सेगमेंट में आने वाली कार के अंदर सबसे अच्छा फीचर है और काफ़ी अच्छी कार है। इस कार के हम रिव्यू मैंने किया, इस कार की डिटेल्स मैंने आपको बताई, Interior व Exterior के बारे में। यह कार आपको कैसे लगी वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching and supporting Transport Adda.